हिंदुस्तान ने एक बार फिर चीन और पाकिस्तान की नींद उड़ा दी है और इस बार इसकी वज़ा बनी ये भारत की अगनी पांच मिसाइल अगनी पांच मिसाइल की जद में आधी दुनिया आती है देखियो रिपोर्ट अगनी पांच यानी भारत का इंटर कॉंटिनेंटल बैलेस्टिक मिसाइल ये वो नाम है जिसे सुनते ही पाकिस्तान की होश उड़ जाते हैं और चीन की हेकली कल जब अगनी पांच ने आसमान का सीना चीरते हुए अपनी उरान भड़ी तो इसकी धमक पूरी दुनिया में सुनाई दी क्योंकि 5000 किलोमीटर दूर तक सटीक मिसाना लगाने वाली अगनी पांच मिसाइल की जद में आधी दुनिया आती है यही वज़ा है कि इन तस्वीरों को देखकर हर हिंदुस्तानी का सीना गर्व से चोड़ा हो जाता है अगनी पांच इंटर कॉंटिनेंटल बैलेस्टिक मिसाइल को BRDU यानि Defense Research and Development Organization और भारत Dynamics Limited ने मिलकर बनाया है लगबग 8.16 किलोमीटर प्रती सेकेंड की रफतार से दुश्मन की तरफ बढ़ने वाली अगनी पांच मिसाइल की स्पीर साउन की स्पीर से 24 गुना ज्यादा है यानि ये महच 10 मिनट के अंदर 5000 किलोमीटर दूर दुश्मन की किसी भी ठिकाने को नेस्ता नाबूत कर सकती है खास बात ये है कि इसका निशाना अचूख है इसे मोबाइल लॉंचर से लॉंच किया जा सकता है यानि इसे एक जगा फिक्स करने की ज़रूरत नहीं इसे ट्रक पर लोड करके किसी भी जगा पर ले जाकर फायर किया जा सकता है इस मिसाइल के बारे में व्यग्यानिक M.Netrajan ने साल 2007 में पहली बार योजना बनाई थी अगनी 5 इंटर कॉंटिनेंटल बैलेस्टिक मिसाइल है यानि ये पूरे एशिया के साथ साथ एशिया के बाहर यूरोप और अफरिका में भी दुश्मन के ठिकाने को तबाह कर सकता है अगनी 5 की धमक से चीन और पाक खौफ में है क्योंकि चीन का ऐसा कोई शहर नहीं है जो इसकी जद में ना हो डियाडियो की तैयारी अब अगनी 5 को और घा तक बनाने की है इसकी रेंज को 10,000 किलोमिटर तक ले जाने की कोशिश की जा रही है अभी इसे केवल जमीन से चलाया जा सकता है लेकिन अब इसके संबरीन वर्जन पर भी काम चल रहा है ताकि जरूरत पढ़ने पर इसे संबंदर से भी दागा जा सके